इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सांसद मनोज तिवारी, भाजपा के वरिष्ठ नेता हैं और मध्य प्रदेश आए हुए चुनाव प्रचार पे। लेकिन हम बात यहाँ पे करेंगे नीतीश कुमार ने जो बयान दिया है उस पर काफी ज्यादा गुस्सा है मनोज तिवारी। आप कह रहे थे कि आपने कभी बहुत ज्यादा उनके खिलाफ तो कुछ बातें नहीं कही, लेकिन आज ऐसा क्या हो गया कि आपको लग रहा है कि जो उन्होंने बातें कही है वो इतनी ज्यादा बुरी है कि आपको भी काफी हद तक अंदर तक झकझोर दिया है। प्रधानमंत्री भी काफी कुछ उस पर बोल के गए हैं।
देखिए, हमने 2004 से हमने नीतीश जी का समर्थन करना शुरू किया था। रवीश जी, मैं आज तक के साथ शेयर कर रहा हूं। उनको मुख्यमंत्री बनाने में एक आर्टिस्ट के रूप में भी हमने कमर कस के हम उनके लिए आए थे, प्रचार किए थे, जंगल राज हटाना था। और यहां तक कि वो बीजेपी छोड़ के भी गए ना, तब भी जब बात आती थी तो हम कहते थे नहीं छोड़ दो यार, हम नीतीश जी पे नहीं बोलेंगे। लेकिन जो उन्होंने अमर्यादित बात करी है हमारी महिलाओं, माताओं, बहनों के लिए लेके सदन के फ्लोर पे, ऐसा लगता है, मुझे कहने में गुरेज नहीं है कि वो बातें सुनने के बाद ऐसा लगता है कि नीतीश जी आजकल वही गंदी फिल्में देख करके सो रहे हैं, जाग रहे हैं। आप क्या क्या बोल दिए, सदन की मर्यादा, उस मर्यादा को आपने तार तार कर दिया। महिला के हिमायती होते थे आप, और जो शब्द, जो हाथों के इशारे, अब मुझे लगता है ना कि मैं पहली बार ये बोलने को विवश हो रहा हूं कि नीतीश जी राजद के साथ जाने के बाद, इंडी अलायंस में जाने के बाद शायद आपका मानसिक संतुलन बिगड़ गया है। अब ये नीतीश कुमार जी वो नीतीश कुमार जी है ही नहीं जो बीजेपी के साथ थे।
प्रधानमंत्री आज मध्य प्रदेश में थे, उन्होंने भी कई बड़ी बातें कही। उन्होंने कहा कि इंडी गठबंधन के किसी भी नेता ने, महिला हो पुरुष हो, उन्होंने भी इसका विरोध नहीं किया।
कैसे विरोध करेंगे? खंड खंड हो जाएगा इंडी अलायंस। और यही इंडी अलायंस की पहचान देख लीजिए कि चाहे महिलाओं के बारे में अमर्यादित घटिया बातें भी कोई कहे, लेकिन ये इंडी अलायंस उसकी चिंता नहीं करेगा, ये बस अपने अलायंस की चिंता करेगा। ये नीति और नियत देश की जनता देख रही है। अब मैं, मैं बहुत एक बिहारी होने के नाते मैं दुनिया में जहां भी जाता हूं, मैं बड़े गर्व से कहता था हम आर्यभट्ट के बिहार वाले बिहारी हैं, हम शेरशाह वाले बिहारी हैं, हम मगध साम्राज्य वाले बिहारी हैं, हम मंडन मिश्र वाले बिहारी हैं, हम विद्यापति जी वाले बिहारी हैं।
और आज उस बिहार के उस नेता ने जिसने कई बार गौरवान्वित किया, वो ऐसा मानसिक संतुलन खोएगा, मैंने कभी भी इसकी अपेक्षा नहीं की।
लेकिन आज उन्होंने माफी भी मांगी है इस बयान को लेकर के।
क्या करेंगे माफी मांग के? क्या वो बयान जो है वो किसी नशे में दिया हुआ है? आप माफी मांग के भी आपकी मानसिकता तो नहीं बदल सकती ना, जो आपने बात की है, जो इशारे किए हैं, जो महिलाओं के, कैसे महिलाएं बैठी होंगी वहां, कुछ तो बाहर निकल करके रोई हैं। तो मेरा मन बहुत ही खराब है, लेकिन मैं इससे ज्यादा कुछ बोलना भी नहीं चाहता, क्योंकि मुझे लगता है एक बयान ने नीतीश कुमार जी के 20 साल के कैरियर को जीरो कर दिया है।
बहुत बहुत धन्यवाद करने Manoj Tiwari, जिन्होंने नीतीश कुमार के बयान पर अपनी तीखी प्रतिक्रिया दी है। रवीश पाल सिंह, भोपाल, आज तक।